नमस्कार विशंपूर्ण विश्व का मार्ग दर्शन कर रहे हैं। महराजागर से इन टेक्निकल एजुकेशन सोसाइटी के संस्थापक अध्यक्ष उसके आधार स्तंब। जॉक्टर नंद किशोर गर्ग ने मेट्स के नाम अपने संदेश में कहा कि श्री मोधी को जिस तरह से पूरे विश्व ने सुना वो दर्शाता है कि भारत की वैदिक सभ्यता और संस्कृती विश्व को सनमार्ग पर लाना चाहती है। श्रमोधी ने न्यायपूर्ण, समानतापूर्ण और मानवता पर आधारित वैश्वी करण पर जोर दिया। उन्होंने कहा आवशक्त है ऐसे अंतराष्ट्र संस्थानों की जो आज की दुनिया का प्रतेने धित्व करें। वसुदहेव कुटुम्बकंब के मंतर पर विश्वास करने वाला भारत सदा से सबका सहयोग करता आया है। आतंकवाद जूठी खबरों और डॉक्टर्ड वीडियोस के माध्यम से व्यमनस्य की आग पहलाना चाहते हैं। विगत तीन-चार दिनों में आतंकी हमलों में CRPF के तीन जवान और इंडियन आर्मी के पांच वीर शहीद हो गए। आतंकी हमलों पर दुख जताते हुए जॉक्टर गर्ग ने दुराचारी शक्तियों को निशाना बनाते हुए कहा कि हिंसा मानवता का मार्ग अवरुद्ध करती है। आतंकवाद फैला रही ये ताकतें क्यों नहीं समझती कि खून अपना हो या पराया हो नसले आदम का खून है आखिर। जंग मश्रिक में हो के मगरिब में अमने आलम का खून है आखिर। जॉक्टर नंद किशोर गर्ग ने हंदवाडा में आतंकवादी मुठफेड में शहीद हुए भारत के वीर सपूतों करनल आशुतोष शर्मा, मेजर अनुचसूद, लांस नायक दिनेश, सब इंस्पेक्टर शकील काजी, नायक राजेश, कॉंस्टेबल चंदर शेखर, रश्वनी कुमार यादव और कॉंस्टेबल संतोष मिश्रा को श्रधांजली देते हुए कहा, कि देते प्राणों का दान देश के हित शहीद, पूजा की सच्ची विधी, वे ही अपनाते हैं, हम पूजा के हित थाल सजाते फूलों का, वे अपने हाथों, अपने शीष भारत के अमर सपूत हैं, मा भारती को अपने इन वीर सपूतों पर, अपने इन शहीदों पर नाज है, भारतवासी इन शहीदों के रण से कभी उरण नहीं हो पाएंगे, वतन की लाज जिसको थी अजीज अपनी जान से, वो नौजवान जा रहा है, आज कितनी शान से, इस वहीं यह देश की नागरीकों का मनोबल भी बढ़ाती है उसका संबल बनती है तीन मई को चीफ अफ डिफेंस स्टाफ जनरल विपिन रावत के आदेश पर भारतिय सेना ने कोरोना फाइटर्स पर फूलों की वर्शा कर उनका सम्मान किया और उनके प्रती अपना धन्यवाद व्यक्त किया। ऐसा सिर्फ भारतिय संस्कृती में ही संभव है। भारत के प्रधान मंत्री श्री मोधी नकेवल भारत को अपितु पूरे विश्व को मनोबल बढ़ाते हैं, पूरे मानवता का उत्सह वर्धन करते हैं, अपने देश ही नहीं, अपितु संसार के विभिन देशों के राजनेताओं से फोन पर बात चीत कर उनका उत्सह बढ़ा था, मेट्स परिवार का हाल चाल लिया था। जॉक्टर गर्ग ने कहा कि संसार में ऐसी कोई समस्या नहीं कि जिसका कोई हल ना हो, जिसका कोई सॉल्यूशन धूंडा ना जा सके। आवशक्ता अपने होसिलों को उडान देने की है, आवशक्ता अपने लक्षे को साधने की है, आवशक्ता अरजुन की तरह निशाना लगाने की है। तो शाही है परवाज है काम तेरा, तेरे सामने आस्मा और भी हैं। इसी रोज और शब में उलज कर न रह जा कि तेरे जमी और मकां और भी हैं मेट्स परिवार की ओर से सभी कोरोना फाइटर्स को कोटी-कोटी प्रणाम सभी के लिए प्रार्थना है सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्रानी पश्यन्तु मा कश्चत दुग भाग भवेत और इसी प्रार्थना के साथ इस